नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। आप सभी का welcome है हमारे चैनल Astro Abhi Chaturvedi में। मैं अभिषेक चौबे आज लेकर आया हूँ विवाह से संबंधित बहुत महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही वीडियो को लाइक कर लें। देखिएगा, विवाह एक ज़िंदगी का बहुत बड़ा डिसीजन होता है। अगर ये डिसीजन आपका गलत हो गया है ना, तो पूरी ज़िंदगी नरक बन जाती है। ये आप लोग बड़े अच्छे से जानते होंगे इस चीज़ को। जाहिर सी बात है, आपकी शादी नहीं हुई होगी या आपकी फैमिली में किसी व्यक्ति की या आपके बच्चों की शादी नहीं हो रही या फिर रिश्ता लेट हो रहा है। कई बार होता है ना, बात बनते बनते टूट जाता है रिश्ता या रुक जाती बात, या फिर कहीं तो इंगेजमेंट हो जाता है, फिर कैंसिल हो जाता है रिश्ता, तो बड़ा कष्ट होता है। आप भी काफ़ी परेशान होंगे अपने बच्चों को लेके, कहीं घर देख रहे होंगे, कहीं इतना अच्छा लड़का नहीं मिल रहा या लड़की नहीं मिल रही। आजकल तो बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं, जैसे आप देख रहे हैं सोशल मीडिया पे शादी डॉट कॉम, अन्य कई वो चल गए, मेट्रो मनी, भारत मेट्रो मनी, हर एक कास्ट के अलग अलग बना दिए गए हैं, वो चीज़ अलग है। साथ ही मैरिज ब्यूरो जो भी खुले रहते हैं उनसे भी, लेकिन ऐसे आप कैसे पहचानें कि हमारी शादी कैसे इंसान से होगी और कैसा व्यक्ति मिलेगा, वैवाहिक जीवन सही होगा या बुरा होगा, ये सब आपकी कुंडली में रखा लिखा रहता है। आपकी जिससे शादी होगी वो पढ़ा लिखा होगा या नहीं होगा, उसकी लंबाई कितनी होगी, वो कौन से वर्ण का होगा, गौर वर्ण का होगा या सांवला होगा, या फिर वो इंसान जॉब करने वाला होगा, बिजनेस करने वाला होगा, घर से कितने दूर होगा, किस दिशा में विवाह होगा, कुंडली मैच करेगी भी कर रही है या नहीं कर रही है। और आप किसी से अगर विवाह की बात चला रहे हो, आप बहुत ज़्यादा समझौता कर रहे हो कि आपके गुण भी कम मिल रहे हैं, फिर भी आप समझौता करने को तैयार हो कि भैया एज हो गई हम शादी कर लेंगे, लेकिन एक चीज़ याद रख लेना, अगर कुंडली में दोष है तो भैया हम हाथ जोड़ के निवेदन करेंगे, बिना उसके निवारण के शादी मत कर देना, अन्यथा एक दिन आप ही लोग परेशान होके मुझे कॉल करोगे, गुरुजी हमारा डिवोर्स का केस चल रहा है या हमारा हम पति पत्नी में आपस में नहीं बन रही है, तो परेशान हो जाओगे। इसलिए गलत डिसीजन मत लेना, थोड़ा देरी कर लेना चलेगा, लेकिन गलत जगह फंस मत जाना। बस हम आपको इतनी ही सलाह देंगे। ये इसलिए सलाह दे रहे हैं क्योंकि हमारा जो टॉपिक है नब्बे परसेंट लव लाइफ के ऊपर लोग हमारे पास कुंडली विश्लेषण करवाते हैं और उनमें भी 50% जो लोग तलाक के लिए या वैवाहिक जीवन में परेशान हो गए हैं वो लोग दिखवाते हैं। तो बड़ा दुख होता है किसी का रिश्ता टूटता है कि उनकी कुंडली तो या तो किसी ने गलत तरीके से मिला दी है या किसी ने गलत बता दिया है, तो इस वजह से बेचारे वो फंस जाते हैं। ऐसा हम उन लोगों से भी निवेदन करेंगे जो लोग गलत डिसीजन, मतलब किसी को गलत गाइडेंस दे देते हैं। ऐसा मत करो, क्योंकि ये ज़िंदगी का सवाल होता है। ज़िंदगी किसी की बर्बाद मत होने दो, है ना। चलिएगा हम मेन टॉपिक पर चर्चा कर लेते हैं। अगर आप अपनी कुंडली का सही तरीके से अध्ययन करवाना चाहो, कब विवाह होगा, किस दिशा में होगा, तब आप एक बार पर्सनल संपर्क कर लेना, आपको बिल्कुल एक्यूरेट जानकारी दी जाएगी। ईश्वर की कृपा से हमने 2022 में यही सारे काम किए थे। मेरे पास 90% फीडबैक पॉजिटिव हैं। यहाँ तक कि ऐसी कोई भी सारंग का जो टाइम रहता है, कोई भी दिन नहीं जाता होगा जिस समय मुहूर्त होते हैं विवाह के, जिस समय मेरे पास कार्ड ना आते हों, मुझे लोग व्हाट्सअप ना करते हों, इनवाइट ना करते हों, ऐसा कोई भी दिन नहीं जाता है। मैं बड़ा आश्चर्य करता हूँ। बहुत परेशान थे एक इंसान, उत्तराखंड से थे, विवाह नहीं हो रहा था। लोगों ने उनको जितना चाहा उतना गलत गाइडेंस, किसी ने कुछ करवाया, किसी ने कुछ करवाया। ईश्वर की कृपा से उनका विवाह फिक्स हो गया है, लड़का भी उन्हें बहुत अच्छा मिला है और उनकी जनवरी में शादी है। उन्होंने कहा, सर आपकी बिल्कुल जानकारी एक्यूरेट निकली और आपने मिसगाइड हमें नहीं किया है। ठीक है, चलिएगा हम मेन टॉपिक पर चर्चा कर लेते हैं। अभी से लेके आपके 31 मार्च तक इन राशियों का विवाह का 100% योग है। अगर इनकी कुंडली में विवाह का संयोग बन रहा है तो गोचर में इन राशियों का विवाह होकर रहेगा, दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती है। आपकी कुंडली में अंतरदशा प्रत्यंतरदशा शुभ ग्रह की चल रही है, आपका सप्तम भाव पीड़ित नहीं है, सप्तम भाव में आपके शनिदेव नहीं बैठे हैं या शनि की दृष्टि नहीं पड़ रही है, तो जैसा हम आपको बता रहे हैं वैसा ही आपके साथ होगा। देखो कुंडली में कई दोष और भी होते हैं, ठीक है, उनको आप जब हमसे विश्लेषण करवाओगे कुंडली तभी हम बता पाएंगे। यहाँ पर हम ज़्यादा अगर लॉन्ग उसमें बनाएंगे ना वीडियो तो बहुत लंबी हो जाएगी, है ना। चलिएगा हम बात कर लेते हैं ऐसी सात राशियां जिनका विवाह होकर रहेगा, कोई रोक नहीं सकता है, चाहे ये Love marriage के चक्कर में हो या अरेंज मैरिज के चक्कर में। बहुत अच्छा संयोग बन रहा है। आप अगर मेष राशि के पर्सन हैं, आप परेशान हो गए थे, रिश्ता की बात चलते चलते रुक जाती थी, लेकिन अगर कुंडली में आपके संयोग बन रहा था तो गोचर में आपके लिए विवाह का बहुत अच्छा समय है। हंड्रेड टेन परसेंट आपका रिश्ता हो जाएगा, दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती है। पहली राशि, दूसरी राशि है जिस राशि को आप और हम बोलते हैं मिथुन राशि। आपका भी 31 मार्च तक विवाह हो जाएगा अगर कुंडली में कोई दोष नहीं हुआ तो। आपकी अंतरदशा प्रत्यंतरदशा अगर शुभ ग्रह की चल रही है तो आपका विवाह का बहुत अच्छा संयोग है। साथ ही जो रिश्ता टूट गया था, हो सकता है वहां से भी वो लोग रिटर्न आके आपका रिश्ता करने को तैयार हो जाएं। ठीक है। तीसरी राशि, जिस राशि को आप और हम सिंह राशि बोलते हैं, आपका भी विवाह होकर रहेगा, कोई रोक नहीं सकता है। आप अगर कहीं Love marriage करने के लिए सोच रहे थे तो उसका भी बहुत अच्छा संयोग है। अरेंज मैरिज के लिए आपकी फैमिली अगर कहीं ट्राई कर रही है या आप ट्राई कर रहे थे तो वहाँ आपका रिश्ता हो जाएगा। चौथी राशि, जिस राशि को आप और हम बोलते हैं तुला राशि, ये शुक्र ग्रह की राशि है। आपका भी भैया गोचर के अनुसार बहुत अच्छा संयोग बन रहा है, आपका भी रिश्ता हो जाएगा, कोई रोक नहीं सकता है। ठीक है, बात कर लेता हूँ पांचवी राशि जिनका विवाह होकर रहेगा, जिस राशि को आप और हम बोलते हैं वृश्चिक राशि, मंगल ग्रह की ये भी राशि है। आपका भी रिश्ता आपके जहां पर आप लोग ट्राई कर रहे थे काफ़ी समय से या कोई रिश्ता रुका हुआ था, वहां पर आपकी बात बनने के ज़्यादा चांस हैं। बा ओके, बात कर लेता हूँ छठवीं राशि, जिस राशि को आप और हम बोलते हैं मकर राशि, आपके भी विवाह का बहुत अच्छा संयोग बन रहा है। सातवीं राशि बताएंगे, उससे पूर्व हम बताएंगे, जानकारी हमने गोचर के अनुसार दी है। आप रियलिटी जानना चाहो तो इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करना, आपको वहाँ प्रोसीजर मिलेगा, आप प्रोसीजर को पूरा करेंगे तभी आपको जानकारी दी जाएगी। ठीक है, सातवीं राशि है कुंभ राशि, शनि ग्रह की ये भी राशि है। आपके भी विवाह का बहुत अच्छा संयोग है। आप अगर कहीं बात चला रहे थे या आपकी फैमिली वाले कहीं बात चला रहे थे तो वो लोग आपके रिश्ते को एक्सेप्ट कर लेंगे और आपके भी विवाह का बहुत अच्छा संयोग बन रहा है। ठीक है, ये रही सात राशियां जिनका अच्छा संयोग है। पुनः कहूँगा, डिसीजन थोड़ा विवाह लेट हो जाए चल जाएगा, लेकिन गलत डिसीजन मत लेना। हम आपको बस यही कहेंगे, जल्दबाजी के चक्कर में मत रहना, क्योंकि ज़िंदगी का पूरा सवाल होता है। ओके, आप हमारे फीडबैक पढ़ना चाहें या हमसे जुड़ना चाहें, आप इंस्टाग्राम पे सर्च करें Astro Abhi Chaturvedi, आपको वहाँ पर हमारे फीडबैक मिल जाएंगे। आप यूट्यूब पे सर्च करें Astro Abhi Chaturvedi, वहाँ हमारे किसी भी वीडियो में देखिए कमेंट बॉक्स में आपको वहाँ पर कमेंट कैसे मिल रहे हैं, उसके बाद ही आप हमसे संपर्क कीजिए। ठीक है, चलिए आज के लिए बस इतना ही। कल पुनः मिलेंगे नई वीडियो के साथ। जब तक आप अपना ध्यान रखें, अच्छे से अपने फैमिली के साथ हंसते मुस्कुराते रहें। जय श्री कृष्णा। जय।